हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। Yes bank में पिछले कुछ दिनों से काफ़ी सही मूवमेंट देखने को मिल रहा है। न्यूज़ आप सभी को पता है कि यहाँ पे इनके सीईओ की तरफ से ऑलरेडी कंफर्मेशन दे दिया गया है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि by the end of November they will transfer all the 48,000 crore of the NPS to the JC Flowers. तो यहाँ पे जब ये न्यूज़ निकल के आई उसके बाद से ही yes bank के अंदर काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। लेकिन ये सारी चीज़ें हमें ऑलरेडी पता है, वीडियोस में ऑलरेडी कवर की हुई है। इस वीडियो में हम पता करेंगे कि नवंबर एंड तक आखिर वो कौन से टारगेट्स हैं जो कि yes bank अचीव कर सकता है और क्या आपको इसमें इस टाइम पे बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए, होल्ड करना चाहिए। सारी चीज़ों का आंसर इस वीडियो के थ्रू मिल जाएंगे। शर्त यह है कि वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी बिना स्किप किए। अगर आपने वीडियो देख ली आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। वीडियो अगर आपको काम की लगे, अच्छी लगे तभी लाइक करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। अब सबसे पहले मैं एक बारी ओवरव्यू दे देता हूं आज के मार्केट सिनेरियो का। तो मार्केट में आज एक ठीक ठाक सा मूवमेंट देखने को मिला। सेंसेक्स में करीबन 234 यानी कि 234 पॉइंट्स का मूवमेंट, निफ्टी 50 में 85, निफ्टी बैंक में अच्छा मूवमेंट था 428 428 का और निफ्टी मिड कैप में 255 पॉइंट्स का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला। यानी कि एक ठीक ठाक सा माहौल, ठीक ठाक सा दिन शेयर होल्डर्स के लिए देखने को मिला, जिसमें बैंक ऑफ बड़ौदा में 9.5% का उछाल आया, ब्रिटानिया में 8.80% का उछाल, अमारा राजा में भी काफ़ी टाइम बाद 5.70 और हिंदुजा कॉपर में 4.5% का अपसाइड मूवमेंट आज के दिन देखने को मिला है। तो वहीं फार्मा में डीवी स्लैब जिसमें आज करीबन 9% की गिरावट हो गई, मारिको में करीबन 6.5, वेदांता में करीबन पौने पाँच परसेंट और आदित्य बिरला फैशन में करीबन ढाई परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली। तो ये कुछ ओवरव्यू मैंने जल्दी से बता दिया आज के मार्केट सिनेरियो का। अब मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स बता देता हूं जो कि आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से रिकमेंडेड हैं और शॉर्ट टर्म में आपको करीबन पैंतालीस छियालीस परसेंट, फोर्टी सिक्स परसेंट तक के जो रिटर्न्स हैं वो दे सकते हैं। आप यहाँ पे देख पाओगे कि लीडिंग ब्रोकरेज आईसीआईसीआई डायरेक्ट, इन्होंने 4 स्टॉक पिक करे हैं यहाँ पे बाइंग की जिस पे रिकमेंडेशन है, और अगर आप देखो इसमें आपको शॉर्ट टर्म में बेहतरीन रिटर्न्स मिल सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे जो स्टॉक्स के नेम निकल के आते हैं वो है Bharat electronics, NTPC, Dwarkadhish sugar industries और वरुण बेवरेजेस, और पांचवें स्टॉक निकल के आता है सुप्रीम इंडस्ट्रीज। ये 5 स्टॉक हैं जिनमें आपको बेहतरीन रिटर्न शॉर्ट टर्म में मिल सकते हैं। अब कितने कितने रिटर्न्स मिल सकते हैं वो भी बाइफर्केशन दिया गया है। एनटीपीसी में आपको शॉर्ट टर्म में पोटेंशियल रिटर्न्स जो है वो आप 8% लेके चल सकते हो।
भारत इलेक्ट्रॉनिक्स 26 परसेंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट लेके चल सकते हो। द्वारकाधीश शुगर इंडस्ट्रीज 46 परसेंट के रिटर्न्स आप यहाँ पे लेके चल सकते हो। तो वहीं अगर आप देखो वरुण बेवरेजेस में करीबन 8% और सुप्रीम इंडस्ट्रीज में करीबन 13% के रिटर्न्स आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। तो ये लीडिंग ब्रोकरेज आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से रिकमेंडेशन है। अब आप इन पांचों स्टॉक में से कौन से स्टॉक में निवेश करना चाहोगे कमेंट में जरूर बताइए, सो that एक और ज़्यादा इंटरेक्शन हमारा हो सके। तो ये तो बात हो गई नॉर्मल हमारे मार्केट के बारे में। अब हम बात करते हैं yes bank के बारे में। Yes bank की क्लोजिंग सोलह रुपये साठ पैसे पर हुई। ओपनिंग हुई थी एक अच्छी खासी, लेकिन उसके बाद एक ड्रॉप देखने को मिला, फिर थोड़ी बहुत रिकवरी आपको देखने को मिलती रही और करीबन एक परसेंट के आसपास का मूवमेंट जो है वो आज के दिन आपको यहाँ पे देखने को मिला है। 16.60 की जो क्लोजिंग है वो yes bank की आपको देखने को मिली है। अब काफ़ी दिनों से शेयर आपको पंद्रह रुपये पचास पैसे और सोलह रुपये के बीच में ट्रेड करते हुए नजर आ रहा था, लेकिन एक दो मूवमेंट्स आए तो अब सोलह रुपये साठ पैसे पर पहुंच गया है। सत्रह रुपये के लेवल्स शायद इस वीक में आपको अचीव होते हुए नज़र आ जाए। अब अगर हम बात करें पिछले छः महीने के बारे में, तो पिछले छः महीने में 28% से ज़्यादा के रिटर्न्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, जो कि एक बहुत ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों में जब इसमें गिरावट आई थी तब आपने देखा होगा कि पिछले छः महीने के रिटर्न्स भी चौदह पंद्रह परसेंट के आसपास आ गए थे। बस इसमें यही है कि आपको थोड़ा बहुत अगर आप पेशेंस लेवल बना लेते हो तो डेफिनेटली आपको रिटर्न्स अच्छे मिल जाते हैं। पैनिक सिचुएशन में आप करोगे तो सेल करके निकल जाओगे, वो भी लॉस में, और ये मैं आपको हमेशा से बताते हुए आया हूँ। थोड़ा बहुत वॉल्यूम पर अगर हम यहाँ पे नज़र डालें तो आज का जो वॉल्यूम है वो करीबन करीबन 9 करोड़ के आसपास निकल के आया है, यानी कि आज भी आपको बहुत ज़्यादा अच्छी वॉल्यूम देखने को मिली है। वहीं कल 11 करोड़ था, जिसमें से 5 करोड़ की डिलीवरी परसेंटेज थी, यानी कि करीबन 43% के आसपास आपको जो डिलीवरी परसेंटेज है वो देखने को मिली थी। वन वीक का एवरेज भी 10 करोड़ है और मंथली एवरेज 8 करोड़, यानी कि आज वीकली एवरेज और मंथली एवरेज के बीच का वॉल्यूम आपको देखने को मिला है। अब जैसे कि आपको पता ही है कि चीज़ें कुछ ऐसी हो रही हैं जिसकी वजह से मूवमेंट्स आपको yes bank के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो वहीं कुछ ब्रोकरेज हाउसेज हैं जो अभी भी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव सिनेरियो बनाते हुए नज़र आ रहे हैं yes bank के लिए। मैं यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं बोलूँगा कि ये ब्रोकरेज हाउसेज अच्छे हैं कि ये ब्रोकरेज हाउसेज बेकार हैं। आज आपको बस मैं एक टास्क देता हूँ कि तीन ब्रोकरेज हाउसेज की रिकमेंडेशन मैं बताने वाला हूँ। आप मुझे बताइए तीनों में से आपका विश्वास किन के ऊपर सबसे ज़्यादा है। सबसे पहले एडलवाइज। एडलवाइज ने यहाँ पे सेल की रिकमेंडेशन दी है, बारह रुपये के टारगेट दिए हैं। इन्होंने बोला है कि जो रिटर्न ऑन एसेट है वो आपको यहाँ से बढ़ते हुए नज़र आ सकता है, लेकिन जो ओवरऑल गाइडेंस है उससे अभी भी कम है।
इनका अगर आप देखोगे तो कासा रेशियो भी उतना ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है। वहीं अगर आप देखो जो कैपिटल रेजिंग है और जो एआरसी में ट्रांसफ़र है वो पॉजिटिव तो होगा, लेकिन इससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। और यहाँ से इन्होंने बोला है कि इस सारी रीज़न की वजह से हम सेल की रिकमेंडेशन देते हैं और जो टारगेट है, जो शेयर ट्रेड कर रहा है सोलह रुपये साठ पैसे, उसका टारगेट दिया है बारह रुपये का। तो ये पहला ब्रोकरेज हाउस, मैं कुछ नहीं बोलूँगा कि सही है कि गलत है, ये आपका टास्क है, आप इसको प्लीज़ ज़रूर कंप्लीट करिएगा। फिर हम आते हैं निर्मल बांग की तरफ से, इन्होंने भी सेल की रिकमेंडेशन दी है, टारगेट बताया है तेरह रुपये चालीस पैसे। इन्होंने बताया कि एक्सपेक्टेड रिटर्न जो भी हमारे रिजल्ट्स थे उससे बेटर है, बैंक की ओवरऑल पिक्चर भी इंप्रूव हो रही है और जो medium term R O A targets हैं वो उतने ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, जिसकी वजह से जो अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टमेंट की वो उतनी ज़्यादा अच्छी नज़र नहीं आती है, दूसरी बैंक में ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो इस वजह से सेल की रिकमेंडेशन है तेरह रुपये चालीस पैसे, कोई रिकमेंडेशन मेरी साइड से नहीं। अब लास्ट हम बात करते हैं आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने होल्ड की रिकमेंडेशन दी है और अपने टारगेट को रिवाइज कर दिया है। जो पहले चौदह रुपये के टारगेट थे अब उसको कर दिया पंद्रह रुपये सत्तर पैसे और बोला है कि आपको बेचने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे इन्होंने बोला है कि एक अच्छा खासा टर्न अराउंड आपको इनके ऑपरेटिंग मैट्रिक्स में देखने को मिल सकता है और आने वाले टाइम में जो स्टेबिलिटी है वो काफ़ी हद तक एक कॉन्फिडेंस प्रोवाइड कराती है। ओवरऑल पॉजिटिविटी yes bank के लिए सेट हो रही है और जिस अकॉर्डिंग कैपिटल रेजिंग हो रही है वो काफ़ी हद तक हेल्प करने वाली है। इनकी जो सी ई टी वन है वो भी काफ़ी हद तक यहाँ पे ग्रोथ दिखाती हुई नजर आई है। तो इनके अकॉर्डिंग yes bank की हालत इंप्रूव हो रही है और यहाँ से जो चौदह रुपये के पहले टारगेट थे उसको इंक्रीज करके पंद्रह रुपये सत्तर पैसे कर दिया है, सॉरी सत्तर पैसे कर दिया है। अब मैंने आपको तीनों ब्रोकरेज हाउसेस की रिकमेंडेशन बताई, कमेंट में आप बताइए तीनों में से आपके लिए सबसे ज़्यादा सही या फिर ट्रस्टेबल कौन से टारगेट नज़र आते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।